नमस्ते, हम पढ़ने जा रहे हैं जीवन की मौलिक इकाई the fundamental unit of life. हम इस प्रश्न से शुरुआत करेंगे, सजीव किससे बने होते हैं? What are living beings made of? सजीव कोशिकाओं के बने होते हैं। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में कॉर्क की एक पतली काट का सूक्ष्मदर्शी के द्वारा अवलोकन करते हुए की थी। उनको कुछ प्रकोष्ठ नजर आए थे। उन्होंने इन प्रकोष्ठों को सेल अथवा कोशिका नाम दिया। हम भी प्याज की झिल्ली की कोशिकाओं को सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देख सकते हैं। ये एक चित्रण किया गया है। प्याज की झिल्ली की कोशिकाओं को सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखें तो कुछ ऐसी दिखती हैं। यह कोशिकाएँ मिलकर जीव जंतुओं के शरीर को बनाती हैं। कुछ जीव एक कोशिक भी होते हैं। प्रोकैरियोट व eukaryote, Prokaryotes and eukaryotes. Bacteria जैसे कुछ जीवों में कोशिका का केंद्रकीय क्षेत्र बहुत कम स्पष्ट होता है, क्योंकि इसमें केंद्रक झिल्ली नहीं होती। ऐसे अस्पष्ट केंद्रक क्षेत्र में केवल क्रोमैटिन पदार्थ होता है। ऐसे क्षेत्र को केंद्रकाय कहते हैं। ऐसे जीव जिनकी कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली नहीं होती है, उन्हें प्रोकैरियोट, प्रो अर्थात आदि अथवा पूर्व, कैरियोट अर्थात कैरियन अर्थात केंद्रक। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में कोई भी झिल्ली युक्त अंगक नहीं होता है। उनके क्रोमोसोम के स्थान पर न्यूक्लिक अम्ल होता है और उनमें केवल छोटे राइबोसोम अंगक के रूप में होते हैं। राइबोसोम क्या होते हैं ये हम आगे जानेंगे। जिन जीवों की कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली होती है उन्हें यूकैरियोट, यू अर्थात वास्तविक कहते हैं। प्रोकैरियोट कोशिकाओं में और भी अन्य अधिकांश द्रव्य अंगक नहीं होते हैं। ऐसे अंगकों के अनेक कार्य भी कोशिका द्रव्य के असंगठित भागों द्वारा किए जाते हैं। प्रत्येक कोशिका में तीन गुण देखे जा सकते हैं, प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक तथा कोशिका द्रव्य। प्लाज्मा झिल्ली कोशिका की सबसे बाहरी परत है, जो कोशिका के घटकों को बाहरी पर्यावरण से अलग करती है। कोशिका झिल्ली को वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं, क्योंकि यह कुछ पदार्थों को अंदर अथवा बाहर आने जाने देती है तथा अन्य पदार्थों की गति को रोकती है।
CO2 कार्बन डाइऑक्साइड का निष्कासन और O2 ऑक्सीजन का अवशोषण भी प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा ही विसरण प्रक्रिया से होता है। प्लाज्मा झिल्ली लचीली होती है और कार्बनिक अणुओं जैसे लिपिड तथा प्रोटीन की बनी होती है। यह लचीलापन अमीबा जैसे जीवों को एंडोसाइटोसिस प्रक्रिया के द्वारा भोजन प्राप्त करने में सहायता करता है। यदि प्लाज्मा झिल्ली फट जाए अथवा टूट जाए तो इनमें से कोई भी कार्य सफल नहीं हो पाएगा। गॉल्जी उपकरण, Golgi Apparatus. इसकी खोज नोबेल पुरस्कार विजेता कैमिलो गोल्जी ने की थी। यह झिल्ली युक्त चपटी पुटिकाओं का एक तंत्र है जो एक दूसरे के ऊपर समानांतर रूप से सजी रहती हैं, जिन्हें कुंडिका कहते हैं। इन झिल्लियों का संपर्क अंतर्द्रव्यीय जालिका की झिल्लियों से होता है और इसीलिए जटिल कोशिकीय झिल्ली तंत्र के दूसरे भाग को बनाती हैं। अंतर्द्रव्यीय जालिका में संश्लेषित पदार्थ गॉल्जी उपकरण में पैक किए जाते हैं और उन्हें कोशिका के बाहर तथा अंदर विभिन्न क्षेत्रों में भेज दिया जाता है। गॉल्जी उपकरण के द्वारा लाइसोसोम का भी निर्माण होता है। यदि गॉल्जी उपकरण न हो तो कोशिका के जीवन में यह बदलाव आएगा कि अंतर्द्रव्यीय जालिका में संश्लेषित पदार्थों को पैक करके कोशिका के अंदर तथा बाहर नहीं भेजा जा पाएगा तथा लाइसोसोम का निर्माण भी नहीं हो पाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का बिजली घर कहलाता है। इसमें दोहरी झिल्ली होती है, बाहरी झिल्ली छिद्रित होती है और भीतरी झिल्ली बहुत अधिक वलित होती है। यह वलय एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बनाने वाली रासायनिक क्रियाओं के क्षेत्र को बढ़ाता है। शरीर की सभी कोशिकाएँ एटीपी में संचित ऊर्जा का ही उपयोग करती हैं। माइटोकॉन्ड्रिया की विशेषता यह भी है कि इसमें अपना खुद का डीएनए तथा राइबोसोम होते हैं। अतः माइटोकॉन्ड्रिया अपना कुछ प्रोटीन स्वयं बनाता है। इस चित्र में हम देख सकते हैं माइटोकॉन्ड्रियन माइटोकॉन्ड्रियन एक वचन है, माइटोकॉन्ड्रिया बहुवचन है। अंतर्द्रव्यीय जालिका, Endoplasmic Reticulum ER।
अंतर्द्रव्यीय जालिका झिल्ली युक्त नालिकाओं तथा शीट का एक बहुत बड़ा तंत्र है। यह लंबी नालिका अथवा गोल या आयताकार थैलों, पुटिकाओं की तरह दिखाई देती है। इसकी रचना प्लाज्मा झिल्ली के समरूप होती है। यह दो प्रकार की होती है। खुरदुरी अंतर्द्रव्यीय जालिका, यह खुरदुरी दिखाई पड़ती है क्योंकि इसकी सतह पर राइबोसोम लगे होते हैं, जिन पर प्रोटीन संश्लेषित होता है। खुरदुरी अंतर्द्रव्यीय जालिका तैयार प्रोटीन को आवश्यकतानुसार अंतर्द्रव्यीय जालिका के द्वारा कोशिका के अन्य भागों में भेजती है। इस चित्र में हम खुरदुरी अंतर्द्रव्यीय जालिका को देख सकते हैं। दूसरा, चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका। यह वसा अथवा लिपिड अणुओं को बनाने में सहायता करती है। इस चित्र में हम चिकनी अंतर्द्रव्यीय जालिका को भी देख सकते हैं। यह प्रोटीन और वसा कोशिका झिल्ली जीवात जनन अर्थात कोशिका झिल्ली को बनाने में सहायता करते हैं तथा एंजाइम एवं हार्मोन की भांति भी कार्य करते हैं। अंतर्द्रव्यीय जालिका कुछ जैव रासायनिक क्रियाओं में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अंतर्द्रव्यीय जालिका कोशिका द्रव्य के विभिन्न क्षेत्रों तथा केंद्रक के मध्य पदार्थों, मुख्यतः प्रोटीन के परिवहन के लिए भी नालिका के रूप में भी कार्य करती है। परासरण, Osmosis. यदि किसी जंतु कोशिका अथवा पादप कोशिका को शक्कर अथवा नमक के विलयन में रखें तो निम्नलिखित तीन घटनाओं में से एक हो सकती है। जल के अणु कोशिका झिल्ली के दोनों ओर आवागमन करने के लिए स्वतंत्र होते हैं, परंतु शुद्ध परिणाम निम्नलिखित में से एक होगा। अल्प परासरण दाबी विलयन। यदि कोशिका को तनु विलयन वाले माध्यम, अर्थात जिस विलयन में शक्कर अथवा नमक की मात्रा कम और जल की मात्रा ज़्यादा है, में रखा गया है तो जल परासरण विधि द्वारा कोशिका के अंदर चला जाएगा और कोशिका फूलने लगेगी। समपरासरी विलयन। यदि कोशिका को ऐसे विलयन में रखा गया है जिसमें बाह्य जल की सांद्रता कोशिका में स्थित जल की सांद्रता के ठीक बराबर है तो कोशिका झिल्ली से जल की कोई शुद्ध गति नहीं होगी और कोशिका के माप में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। अतिपरासरण दाबी विलयन। यदि कोशिका के बाहर वाला विलयन अंदर के घोल से अधिक सांद्र है तो जल परासरण द्वारा कोशिका से बाहर आ जाएगा और कोशिका सिकुड़ जाएगी। इसका प्रयोग आप सूखी किशमिश के द्वारा भी करके देख सकते हैं।
बहुकोशिक और एक कोशिक जीव Multicellular and unicellular organisms. एक कोशिका स्वयं में ही एक संपूर्ण जीव जैसे अमीबा और पैरामीशियम हो सकती है। इन सजीवों को एक कोशिक जीव कहते हैं। बहुकोशिक जीवों में अनेक कोशिकाएँ समाहित होकर विभिन्न कार्यों को संपन्न करने हेतु विभिन्न अंगों का निर्माण करती हैं। इसके उदाहरण हैं फंजाई अथवा कवक, पादप और जंतु। बहुकोशिक जीव भी एक कोशिका से ही विकसित होते हैं। कोशिकाएँ विभाजित होकर अपनी जैसी अनेक कोशिकाएँ बनाती हैं। कोशिकाओं की आकृति तथा आकार उनके विशिष्ट कार्यों के अनुरूप होते हैं। इस चित्र में आप देख सकते हैं मानव शरीर की विभिन्न कोशिकाएँ अलग-अलग कार्य करने हेतु होती हैं, इसलिए उनके अलग-अलग आकार होते हैं। बहुकोशिक जीवों में श्रम विभाजन होता है, अर्थात शरीर के विभिन्न अंग विभिन्न कार्य करते हैं, जैसे हृदय रुधिर का संचार करता है, आमाशय भोजन का पाचन आदि। इसी प्रकार एक कोशिक जीवों में भी कोशिकांगों के द्वारा श्रम का विभाजन होता है। इस कारण से कोशिका को जीवन की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई कहा जाता है। अमीबा एंडोसाइटोसिस प्रक्रिया के द्वारा भोजन प्राप्त करता है। एंडोसाइटोसिस प्रक्रिया में कोशिका झिल्ली के लचीलेपन का उपयोग किया जाता है। कोशिका विभाजन Cell Division. जीवों में वृद्धि हेतु नई कोशिकाएँ बनती हैं, जिससे पुरानी मृत एवं क्षतिग्रस्त कोशिकाओं का प्रतिस्थापन और प्रजनन हेतु युग्मक बनते हैं। नई कोशिकाओं के बनने की प्रक्रिया को कोशिका विभाजन कहते हैं। कोशिका विभाजन की प्रक्रिया के दो मुख्य प्रकार हैं, सूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन। सूत्री विभाजन अथवा समसूत्री विभाजन। कोशिका विभाजन की प्रक्रिया जिससे अधिकतर कोशिकाएँ वृद्धि हेतु विभाजित होती हैं, उसे सूत्री अथवा समसूत्री विभाजन कहते हैं। इस प्रक्रिया में प्रत्येक मातृ कोशिका विभाजित होकर दो समरूप संतति कोशिकाएँ बनाती है। संतति कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या मातृ कोशिका के समान होती है। यहाँ जीवों में वृद्धि एवं ऊतकों की मरम्मत में सहायता करती हैं। ये आप देख सकते हैं समसूत्री विभाजन, एक मातृ कोशिका से दो संतति कोशिकाएँ और गुणसूत्रों की संख्या दोनों में बराबर है।
अर्धसूत्री विभाजन जंतुओं और पौधों के प्रजनन अंगों अथवा ऊतकों की विशेष कोशिकाएँ विभाजित होकर युग्मक बनाती हैं, जो निषेचन के पश्चात संतति निर्माण करती हैं। यह अर्धसूत्रण विभाजन है, जिसमें क्रमशः दो विभाजन होते हैं। एक मातृ कोशिका चार संतति कोशिकाओं का निर्माण करती है। संतति कोशिकाओं में मातृ कोशिका की तुलना में गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है। ये अर्धसूत्री विभाजन का चित्रण है। एक मातृ कोशिका पहले दो कोशिकाओं में विभाजित होती है और फिर अंततः चार संतति कोशिकाएँ बनती हैं और इनमें गुणसूत्रों की संख्या मातृ कोशिका की तुलना में आधी है। पुनरावृत्ति, Recap. आज के पाठ में हमने क्या-क्या पढ़ा? पहले हमने कोशिका के बारे में जाना, कोशिका क्या होती है, कोशिका कैसे जीव जंतुओं की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई है। फिर हमने प्रोकैरियोट तथा यूकैरियोट जीवों के बारे में जाना, इनमें क्या अंतर होता है, कैसे केंद्रक झिल्ली ना होने के कारण जीव प्रोकैरियोट कहलाते हैं और केंद्रक झिल्ली और झिल्ली युक्त अंगक होने के कारण यूकैरियोट कहलाते हैं। फिर हमने विभिन्न कोशिका के अंगकों के बारे में जाना, अलग-अलग अंगकों के अलग-अलग विशेषताओं के बारे में जाना। फिर अंत में हमने कोशिका विभाजन के बारे में जाना, कैसे दो प्रकार के कोशिका विभाजन होते हैं, समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन। शब्दकोश, Vocabulary. आइए कुछ नए शब्दों को सीखें। डिस्कवरी अर्थात खोज। The Nobel Prize in Physiology for 1923 was awarded to Banting and MacLeod for the discovery of insulin. दूसरा, क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा। Nachiket is a prime example of curiosity. तीसरा, इन्यूमरेबल, असंख्य। When viewed under a microscope, a drop of pond water reveals innumerable organisms. धन्यवाद।